नमस्कार दोस्तों NR STUDY e learning platform पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम हिंदी की महत्वपूर्ण कहावतें पढ़ने वाले हैं, जो कि आपके रीट के एग्ज़ाम की दृष्टि से और हिंदी का जो जहाँ पर भी कहावतों वाला टॉपिक आता है तो उसके लिए तो सबसे महत्वपूर्ण आज का टॉपिक है। तो चलिएगा पूरा वीडियो देखते हैं और पूरा वीडियो करते हैं और अच्छी सी कहावतों के साथ आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। तो पहली कहावत आपके सामने दिख रही होगी कि अकेला चना पहाड़ नहीं फोड़ता। अर्थात क्या होगा कि अकेला आदमी बड़ा काम किस तरह करे। फिर है, हम वाक्यों में साथ में प्रयोग करते हुए भी चल रहे हैं कहावतों को। अढ़ाई हाथ की ककड़ी, नौ हाथ का बीज, बच्चा शरारत में माता पिता से भी बढ़ गया, ठीक है। फिर अतिशय भक्ति चोर के लक्षण, यानी ढोंगी आदमी चापलूस हुआ करता है कि अतिशय भक्ति, के ज़्यादा भक्ति चोर के लक्षण, के ज़्यादा भक्ति क्या होते हैं, चोर के लक्षण, अर्थात ढोंगी आदमी चापलूसी करता है। चलेगा, बात करते हैं आगे अगली कहावतों की ओर। तो अगली कहावत है यहाँ पर, अध गगरी छलक जाए। अध गगरी छलक जाए मतलब आधा ज्ञान और बढ़ चढ़ के बातें करना। अज्ञानी बढ़ चढ़ कर ज्ञान की बातें करता है। देखिएगा आगे, अंडा सिखाए बच्चों को की चींची मत कर। अंडा सिखाए बच्चों को की चींची मत करके छोटे का बड़े को नसीहत देना कि छोटा जो बच्चा होता है वो बड़ों को सीख देता है, ठीक है। अंधा क्या जाने दोनों आंखें, यानी ज़रूरत वाले की ज़रूरत पूरी होती है तो उसे चाहिए ही क्या। फिर अंधा पीसे कुत्ता खाए, क्या अंधा पीसे कुत्ता खाए, तो अंधा पीसे कुत्ता खाए का क्या होता है अर्थ कि कमाए कोई और और उड़ाए कोई और, कि कमावे तो कोई और है और खावे कोई और है। चलेगा, अगली कहावत है, अंधा बाटे रेवड़ी फिरी फिरी अपनों को दे। अंधा बाटे रेवड़ी फिरी फिरी अपनों को दे, अपनों को ही बराबर फायदा पहुंचाना के केवल अपनों के बारे में ही सोचता है, ठीक है। फिर अगली कहावत है भाई कि अंधेरी नगरी चौपट राजा टके के बाजी टके शेर खाजा। न अंधे नगरी चौपट राजा टके के टके से बाजी टके शेर खाजा, के अत्याचारी और मूर्ख राजा के लिए प्रयुक्त हुआ है, ठीक है। अंधेरी राजा मतलब अंधेरी राजा अंधेरी नगरी चौपट राजा, एक अत्याचारी राजा के लिए प्रयुक्त हुआ है कि जो अत्याचार करता है और उसकी नगरी में पूरी नगरी को ही क्या कर देता है, चौपट कर देता है। चलेगा, मूर्ख राजा कह सकते हैं, है ना। चलेगा, मज़ा आ रहा तो शेयर करते रहो भाई। आज की कहावतें इंपॉर्टेंट, सारी कहावतें हो जाएगी जो भी आपके नाइन मतलब नाइन्थ क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक तक जितनी भी कहावतें हैं आपकी सारी आज इसमें हो जाएगी। चलेगा, अंधों के आगे रोना, अपना दीदा खोना। अंधों के आगे रोना मतलब ना समझ को समझाने का प्रयास करना। कुछ होता है ना भाई, कितनी बार भी समझाओ समझते तो है ही नहीं, है ना, वही चीज़ है। चलेगा। अंधे के हाथ बटेर लगी, अंधे के हाथ बटेर लगना मतलब अपात्र को कोई बहुमूल्य चीज़ मिल जाना। कि अंधे के हाथ बटेर लगना मतलब बिना काम के उसको बहुमूल्य चीज़ें मिल जाना या बहुमूल्य वस्तु मिल जाना। फिर अगला देखो, अंधों में काना राजा, मूर्खों के बीच कम पढ़ा लिखा सदैव आदर पाता है। कि मूर्ख, बहुत सारे मूर्ख है, उनके बीच में अगर कोई कम पढ़ा लिखा हो तो वो क्या पाता है, सबके सामने सम्मान पाता है, ठीक है, आदर पाता है। फिर अगला देखो, अगली कहावत, अपनी ढाई चावल की खिचड़ी अलग पकाना, अपनी ढाई ईंट की मस्जिद अलग बनाना। मतलब सबसे अलग होकर कोई काम करना, कि अपनी ढाई चावल की खिचड़ी अलग पकाना, या कहावत हो सकती है आपकी अपनी ढाई ईंट की मस्जिद को अलग बनाना। यानी क्या करना कि भाई वो अपने ढाई चावल की खिचड़ी अलग पकाता है, मतलब अलग रहना, है ना, चलेगा, अलग काम करना। चलेगा। अगली कहावत है आपके सामने, अपनी अपनी डफली अपना अपना राग, यानी एक मत होकर काम ना करना, कि अपनी अपनी डफली अपना अपना राग, केवल अलग ही चलना, कि हाँ भाई मुझे तो कुछ लेना देना है ही नहीं, है ना, होता है ना भाई, तो खुद का ही काम मतलब अलग होकर काम करना, एक मत ना होना, किसी की बढ़ना नहीं, है ना। चलेगा। अगली कहावत है अपनी करनी पार उतरनी। अगली कहावत क्या है, अपनी करनी पार उतरनी, मतलब अपने ही कर्मों का फल पाना, अपने ही कर्मों का फल पाना। चलेगा। अगली कहावत है आपके, अपनी गली में तो कुत्ता ही शेर होता है। ये तो कहावत आपने बहुत बार सुनी होगी कि अपनी गली में तो कुत्ता भी शेर बनता है भाई साहब, है ना। तो अपनी जगह डरपोक भी बहादुर होता है, कि घर में ही तो कुत्तो ही शेर रवे, तो वही अपनी जगह डरपोक भी बहादुर होता है। सहायक के भरोसे निर्भय निर्भयता और साहस दिखाता है, यानी कोई अगर साथ में कुछ सहायता मिल रही हो तो वो डर बताएगा, दोस्त दिखाएगा अपनी। चलेगा, बात करते हैं आगे। चलेगा दोस्तों, अगली कहावत आ चुकी है आपके कि अपने दही को खट्टा कौन कहता है, कि अपनी माँ ने डाकण गुण कहवे, तो वही कहावत आ रही है कि अपने दही को खट्टा कौन कहता है, मतलब अपनी वस्तु किसे अच्छी नहीं लगती है, कि नहीं भाई मारी वस्तु तो बहुत बढ़िया है, थारी खराब रहेला, मारी क्यों खराब है ना, वही चीज़ है। अपने मुँह मियाँ मिट्टू बनना, अपने मुँह अपनी ही बड़ाई करना, खुद की तारीफ करते रहना। होता है ना कि भाई कहीं कहीं आदमी केवल खुद ही की तारीफ करते रहते हैं, दूसरे से कोई मतलब ही नहीं है। फिर अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, पहले से सावधानी नहीं बरती तो काम बिगड़ जाने पर पछतावा व्यर्थ है। पहला रहता यूं तो तबला जाता क्यों, वही चीज़ है ना।
चलेगा। अगली आपकी कहावत है, अशरफियों की लूट कोयले पर छाप, अधिक नुकसान की चिंता ना कर, कम नुकसान पर दुखी होना। कि अधिक नुकसान की चिंता नहीं करना, कम नुकसान पर चिंता करना या दुखी होना। कि भाई दो सौ रुपये गम जाए कोई टेंशन नहीं लेवा ना, पचास रुपये गमता है, ग्यारह भाई रे हमारा तो पचास रुपये गम का, वही चीज़ है। चलेगा। अकल बड़ी के भैंस, अकल बड़ी या भैंस, जो काम बल से नहीं होता है वो बुद्धि से होता है। बलवान कितना भी हो परंतु बुद्धि से वो सब कुछ जीत सकता है। अकलमंद को इशारा, बेवकूफ को तमाचा। ठीक है कि अकलमंद को तो इशारा ही काफी है, बेवकूफ ठोके तो समझ में नहीं आवे कि लाता रहा बहुत बातों को नहीं माने। तो वही चीज है कि बुद्धिमान को इशारे से ही समझ कर काम करते हैं, किंतु मूर्ख तमाचे खाकर। ठीक है, आगे अगली कहावत है, अस्सी की आमद चौरासी का खर्च। कि आमद से ज़्यादा खर्च करना, कि चीज़ तो थोड़ा रिपेयर है और खर्च ज़्यादा कर दिया है ना, तो वही चीज़ है। तो अगली आपकी कहावत कौन सी है, आंसू से प्यास नहीं बुझती, कि रोने से दिल का अरमान पूरा नहीं होता है। कि आप रोओगे तो रोने से कोई ख्वाब पूरे नहीं होते हैं, उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है। अगर आप मेहनत करोगे तभी आपको मंजिल मिलेगी, वरना नहीं मिलेगी। चलेगा भाई। अगली कहावत है, आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास। आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, कि करना था क्या और करने लगे क्या। क्या आया था हरि भजन करने और कि अलग ही काम करने होगा। चलेगा, आगे बढ़ते हैं, क्योंकि मैं राजस्थानी बीच में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि राजस्थानी कहावतें भी आपके रीट के एग्जाम में हैं, तो बिल्कुल आपको मिल सकती है। तो इसीलिए थोड़ा उस भाषा को भी मैं मिक्सिंग में चलाते हुए चल रहा हूँ, मज़ा आना चाहिए। आग लगते झोंपड़ा, आग लगते झोंपड़ा जो निकसे सो लाभ, कि जहाँ सब कुछ नष्ट हो रहा हो वहाँ जो थोड़ा सा बच जाए वही लाभ समझना चाहिए। कि अगर सब बड़े थोड़ो बचे तो कोई भली बात है, कम कम बच गो, ठीक है, वही चीज़ है। आगे कुआ पीछे खाई, कार्य करने ना करने दोनों में खराबी है। कि मतलब कार्य करा तो फंसा, नहीं करा तो फंसा। कि आगे कुआ पीछे खाई, कि अन्न जावा कि अन्न जावा, कि दोनों पहाड़ी अपने तो चलेगा। अगली कहावत है, आप भला जो जग भला, कि अच्छे के साथ दुनिया भी अच्छा बर्ताव करती है। कि अगर आप खुद अच्छे हो तो दुनिया भी अच्छी है। अगली कहावत है साहब कि आम के आम गुठलियों के दाम, के आम के आम गुठलियों के दाम, के गुठलियां रहे दाम मिले, मतलब दोहरा लाभ। वाह भाई वाह भाई, चलेगा। अगली कहावत है, ईश्वर की माया कहीं धूप कहीं छाया, भाग्य की विचित्रता। के ईश्वर की माया कहीं धूप कहीं छाया, के भाग्य की वजह से यह ईश्वर का ही then है कि कहीं धूप कहीं छाया है, है ना। चलेगा। उत्तम खेती मध्यम बान, नीच चाकरी भीख निदान। चलो इसका भी देने रखा, इसको छोड़ो। अगले ये आ गया आपका अगला, है ना। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, एक तो अपराध किया और ऊपर से दूसरों को डांट रहा है कि नहीं भाई मैं करियो को नहीं, मतलब चोरी करने बाचो भी नहीं डांटे हैं, वही चीज के उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। एक जो अपराध किया वो माना नहीं, उल्टा दूसरे को धमकाता है। फिर अगला देखो, उल्टे बांस पहाड़ चढ़ाना या उल्टे बांस बरेली को, क्या उल्टा काम करना। ऊंची दुकान फीका पकवान, प्रसिद्ध तो ज्यादा है परंतु योग्यता कुछ नहीं। फिर ऊंट के मुंह में जीरा, के ऊंट के मुंह में जीरा मतलब थोड़ो, के बहुत थोड़ा। फिर ऊंट चढ़े पर कुत्ता काटे, भाग्य का खोटापन हर वक्त सताता है के कणी कणी एड़ो भाग्य पी जावे कि ऊंट चढ़े ने कुत्तो खा जावे, वही चीज है। ऊंट देखिए किस करवट बैठे कि देखे परिणाम क्या होता है, ठीक है। ऊंट देख के किस करवट बैठे कि ऊंट किस प्रकार बैठता है वो तो परिणाम देखेंगे ना, वही चीज है। समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है तो शेयर करते रहो भाई। उदो का लेना ना माधो का देना, उदो का लेना ना माधो का देना, मतलब ना इरु लेवणो ना बिरु देवणो, बेफिक्र होण घरे रहणो, वही चीज है। ना इरु देवणो ना इरु लेवणो, बेफिक्र रहन घरे ही रहणो। तो बिल्कुल निश्चित होकर घर पे रहो अभी, तो अभी महामारी चल रही है तो इससे बचो और घर पे ही रहो। देखिए अगली कहावत है, उखल में दिया सर तो मूसलों का क्या डर। क्या उखल में दिया सर तो मूसलों का क्या डर। जब एक मुसीबत खुद खरीद ली है या एक मुश्किल काम में हाथ डाल दिया तो अब रास्तों की तकलीफों से क्या डरना। कि अगर हमने मंजिल को पाने का अगर फैसला ही कर लिया है तो मुश्किलों से क्या घबराना है। हमने मंजिल को पाने का अगर फैसला ही कर लिया है तो मुश्किलों से क्या घबराना, चाहे मुश्किल कितनी भी आए बस बढ़ते चले जाना। तो वही चीज़ रखे। चलेगा अगली कहावत है, एक अनार सौ बिना बीमार, तो वस्तु कम मांगे ज़्यादा। कि वस्तु तो एक है मांगू नाला सौ। कहता है कि भाई गांव बसे नहीं फिर पहला भिखारी बस जा, वही चीज़ है ना। तो एक तीर दो निशाने, तो एक ही उपाय से दो काम होना। चलेगा आगे बात करते हैं अगली कहावत के बारे में। एक तो करेला करवा दूसरा नीम चढ़ा के। एक तो कोई व्यक्ति पहले से बुरा था, अब उसे बुरी संगति मिल गई। कि पहले ही तो घणो बदमाश हो और ये संगति गलत पड़ गई। एक तो चोरी दूसरे ने सीना चोरी, तो एक तो अपराध किया और दूसरा जबान लड़ाता है, खाएगा जूते। चलेगा अगली कहावत की ओर, एक पंथ दो काज, एक ही उपाय से दो काज करना। फिर अगली देखो, ओछे की प्रीत बालू की भीत, के छोटे दिल वाले की दोस्ती रेत की दीवार की तरह कमजोर होती है। अगली कहावत क्या है, एक हाथ से ताली नहीं बजती भाई साहब, दोनों हाथों से ताली बजेगी कि दोनों पक्षों का अपराध होना जरूरी है।
चलेगा, ओस चाटे प्याज नहीं बुझती बुझती है ना, ओस चाटे प्याज नहीं बुझती के थोड़ी चीज से ज्यादा चाहने वालों को तसल्ली नहीं मिलती। अगली देखो कहावत, कभी नाव पर गाड़ी कभी गाँव गाड़ी पर नाव, है ना, कभी नाव पर गाड़ी कभी गाड़ी पर नाव, के समय किसी का नहीं रहता। ये ध्यान रखिए कि कभी कभी समय एक सा नहीं रहता। कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली। हम्म, सुने होगे ना कहावत कि कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली। कहाँ घटिया दर्जा वाला आदमी और कहाँ इतना बड़ा आदमी जिसकी बड़ाई कर रहे हो, हैं, वही चीज़ है। देखिएगा, कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनवा जोड़ा। आह क्या बात है कि कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनवा जोड़ा, कि इधर उधर की अनमोल बातें, ठीक है, इधर उधर की अनमोल बातें करना। कई बूढ़े तोते भी पड़े हैं, कई बूढ़े तोते भी पड़े हैं, मतलब पुरानी उम्र के आदमी नए काम सीख नहीं पाते हैं। कि कई बूढ़े तोते भी पड़े हैं, क्या बूढ़े तोते भी कभी पड़े हैं क्या? कि मतलब पुरानी उम्र के आदमी होते हैं वो नए काम नहीं सीख पाते हैं। काठ की हाड़ी बार बार नहीं चढ़ती, कि धोखे का व्यापार बार बार नहीं होता, कि एक बार जो लकड़ ले ले नहीं वो पांचों भी रास्ता माते वो नहीं जावे। चलेगा, आगे बात करते हैं। काबुल में क्या गधे नहीं होते, अच्छे बुरे सभी जगह होते हैं। मतलब के, के काबुल के काबुल में कहीं गधा नहीं रहे, मतलब अच्छा बुरा सब जगह रहे। का वर्षा जब करसी सुखाने, का वर्षा जब करसी सुखाने, समय चुकी पुनी का पछताने। कि का वर्षा करसी सुखाने, समय चुकी पुनी पछताने, के समय निकल जाने के बाद पछताना बेकार है। चलेगा, आगे कहावत पढ़ते हैं। कुत्ते की धूम फिर भी टेढ़ी की टेढ़ी, के कुत्ता री धूम तो बैड़ी रे बैड़ी रे, के कुसंस्कारी व्यक्ति सीख का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। जो संस्कारहीन व्यक्ति होता है उस पर संस्कार का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। चलेगा, अगली कहावत है, कोयला कोयलों की दलाली में मुंह काला, कि कोयलों की दलाली में मुंह काला, के बुरे काम का नतीजा हमेशा बदनामी होती है। चलेगा, अगली कहावत पढ़ते हैं। अरे भाई, कौवा चला हंस की चाल, कौवा चला हंस की चाल, घटिया आदमी अनाड़ी आदमी का बड़ों की नकल करके नुकसान उठाना। कि घटिया आदमी या अनाड़ी आदमी बड़ों की नकल करके नुकसान उठाता है, यानी कौवा चला हंस की चाल, कोई दूजो काम कर बीरी होडा होड गोडा फोड़ना, तो होडा होड कर दे गोडा ही फूटी, तो वही चीज। चलेगा, अगला है खग जाने खग की ही भाषा, जो जिसके साथ रहता है वही उनके विचारों से परिचित होता है। जो जिर संगति में रहे वो बीरो अच्छी तरह वाकिफ रहे कि वो आदमी, ठीक है। चलेगा, अगली कहावत पढ़ लेते हैं।
खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, आदमी को देखकर आदमी अपना ढंग सीखता है, एक दूसरे देख कर सीखे। खरी मजदूरी चोखा काम, के मजदूरी अच्छी तो काम भी अच्छा। अगली चलो लगभग हम पैंसठ क्वेश्चन आज पैंसठ कहावतें कर लेते हैं, अगली क्लास में और करेंगे, चलेगा। अगली पढ़ते हैं। किसी यानी बिल्ली खंबा नोचे, के गुस्से वाला व्यक्ति दूसरों पर गुस्सा निकालता है, कि गुस्से वाला व्यक्ति होता है कहीं और का गुस्सा कहीं और पर निकालता है, ठीक है। अगले, अगला पढ़ते हैं। खेत खाए गदहा मार खाए जोलहा, के अपराध किसी का दंड किसी को और को देता है, क्या अपराध किसी और का दंड किसी और को। खोटा सिक्का भी बुरे वक्त पर काम आता है कि विपत्ति के समय निकम्मी चीज भी काम कर जाती है, चलेगा। खोदा पहाड़ निकली चुईया, परिश्रम बहुत अधिक और निकला थोड़ा ही फल मिला थोड़ा, के परिश्रम घणो ही करियो लास्ट में जान की नहीं मिलियो, थोड़ो मिलियो, वही चीज। गुड़ खाए गुलगुले से परहेज, के दिखावटी परहेज, के दिखावटीपन बताऊं के गुल, गुल खाए, गुड़ खाए और गुलगुले से परहेज है, वही चीज है। गुरु गुड़ चेला चीनी, चेले की योग्यता गुरु से बढ़ जाना, कि गुरु तो गुड़ और चेला चीनी हो गया, कि मतलब गुरु ने लार छोड़ दियो चेला तो। फिर गोद में बच्चा नगर में ढिंडोरा, पास में वस्तु है और पूरा शहर में ढूंढे, अरे गोद रे महीने टाबरियो पूरा गांव में ढूंढा, अरे मारो टाबरियो कम गोरे, तो वही चीज है। अगला, घर का जोगी जोगड़ा आन गांव रा सिद्ध, मतलब कोई व्यक्ति चाहे कितना ही गुणवान क्यों ना हो, अपने लोगों के बीच मान नहीं पाता है। ये क्या मतलब खुद रे घर में मान नहीं, बाहर मान रहे है। घर का भेदी लंका ढाए, तो घर के छिपे भेद जानने वाला व्यक्ति बर्बादी को लाता है। फिर घर की मुर्गी दार बराबर, तो घर की चीज को महत्व नहीं मिलता है। तो आज लगभग हमने सत्तर लोकोक्तियाँ सॉरी कहावतें पढ़ ली है, जो कि एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। लगभग सत्तर और पढ़ लेंगे तो एक सौ चालीस से बाहर आपके एग्जाम में कहीं पर भी नहीं आएगा। तो आज का एक क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में पक्का हो गया, तो पक्का हो गया तो बोलो राम साहब पीर की जय हो। तो इसी के साथ आज की क्लास को यहीं हम विराम देते हैं और अगली क्लास के अंदर और कुछ महत्वपूर्ण कहावतें हैं जो कि आपके N C E R T, R B S E सभी की किताबों में से इम्पोर्टेंट है और इससे बाहर कहीं नहीं जाने वाली है आपकी कहावतें। चलेगा दोस्तों, हमारे साथ बने रहने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलेगा दोस्तों।